नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज के इस एपिसोड में ये डिस्कस करेंगे कि बाजार ने ऑल टाइम हाई के लेवल्स को टच करा और अर्ली मॉर्निंग में ही हमने टेलीग्राम के थ्रू कहा कि बाजार 24,000 के ऊपर जाते दिख रहा है। तो आखिर क्यों ये वॉलेटिलिटी के बाद बाजार में रैली दिखी है, इसके क्या कारण है, क्या ये सस्टेनेबल रैली है या ट्रैप है, इसको समझने की कोशिश करेंगे। जैसा कि आपको पता है एनडीए गवर्नमेंट की सीट 293 292 के आसपास की दिख रही थी, जहां एनडीए के साथ दो तीन बड़े घटक थे जिसमें चंद्रबाबू नायडू, नीतीश कुमार और महाराष्ट्र के जो एकनाथ शिंदे हैं उनकी तीन पार्टी दिखी। लेकिन इस समय निर्दलीय के जो एमपी हैं उनके सहयोग के बाद हमने देखा कि एनडीए 303 के आसपास की सीट दिखी और आज उसकी ही बैठक थी, शायद 8 या 9 को जो है प्रधानमंत्री मोदी जी अगेन प्रधानमंत्री का शपथ लेंगे। और जिस प्रकार से चंद्रबाबू नायडू और नीतीश कुमार जी के द्वारा आज मीटिंग में कहा गया कि जो भी मोदी जी करेंगे या फिर हम लोग एनडीए के फेस पे लड़े हैं, एनडीए के फेस में ही रहेंगे और जो भी कार्य बाकी है इंडिया के ग्रोथ के लिए हम लोग बिना किसी शर्त के वो साथ देने के लिए तैयार हैं। इंटरनली जो भी बात हुई हो कि कौन से कैबिनेट किसको दिए जाएंगे वो अलग बात है, लेकिन पब्लिक फोरम पे ऐसे आकर के कहना कि हम लोग सपोर्ट में हैं, जो मोदी जी करेंगे उसके पीछे हमारा पूर्ण सहयोग रहेगा इंडिया के ग्रोथ के लिए, ये न्यूज मात्र के बाद से बाजार में एक बड़ी रैली दिखी। रेपो रेट अनचेंज्ड आरबीआई के तरफ से रहा, ये दो बड़े फैक्टर रहे ट्रेंड होने का। और ये ट्रेंड कोई स्टॉक स्पेसिफिक या एक सेक्टर स्पेसिफिक नहीं है, पूरा ब्रॉडर मार्केट का ये ट्रेंड दिख रहा है। तो इसको समझे इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें, वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में शेयर करेंगे। सबसे पहले आप यहाँ पे देखेंगे तो आज का जो ट्रेंड दिखा ये ब्रॉडर मार्केट ट्रेंड दिखा है, जहां IT, energy, bank, motors, metals, non consumer durables, health care industry sector, distribution sector, यानी ग्लोबली या फिर डोमेस्टिक जितने भी कंपनियां हैं, जितने भी सेक्टर है, वो सभी सेक्टर आउट परफॉर्म करते दिखा। जिसके बाद Nifty देखेंगे, Nifty में एग्जिट पोल के बाद एक बड़ी रैली दिखी थी और उसके बाद देखेंगे जिस दिन काउंटिंग थी बाजार 9% गिरा भी, लेकिन उसके बाद बाजार ने टोटली रिकवरी कर लिया और इस समय अगेन एग्जिट पोल वाले दिन के ट्रेंड पे आ चुका है और 4-5% की बहुत तेजी नहीं है। यहां से पोटेंशियली 24,200 से लेकर के 24,500 प्लस तक का लेवल जून के महीने में दिख सकता है। टेक्निकली Nifty के ट्रेंड वीक तब तक नहीं होंगे जब तक मिनिमम Nifty जो है 22,800 के नीचे नहीं जाता, या अगर बहुत आ, सेफर जोन में भी अगर देखें तो जब तक Nifty शॉर्ट नहीं करना है जब तक Nifty 2380 के नीचे नहीं जाता है, 23080 इसके नीचे जब तक नहीं जाता है ओवरऑल Nifty स्ट्रांग है और अपर ट्रेंड में ही करते दिखेगा। bank Nifty के अगर ट्रेंड को देखें तो bank Nifty के ट्रेंड को भी अगर आप देखेंगे तो bank Nifty में भी एक शानदार रिकवरी हुई है और bank Nifty तब तक शॉर्ट नहीं करेंगे जब तक 49,200 के नीचे नहीं जाए। पोटेंशियली ये ऑल टाइम हाई और इवन 53,000 तक के लेवल्स भी दिखेंगे। जितने भी हमने स्टॉक आपको सजेस्ट करे, वो चाहे अमर राजा बैटरी हो, वो चाहे विप्रो हो, इन्फोसिस हो, वेदांता हो, उसके बाद दिव्यानी इंटरनेशनल हो, मदरसन हो, सभी स्टॉक ने आउट परफॉर्म करे। आगे भी जो भी स्टॉक मुझे पोटेंशियल ट्रेंड वाला लगेगा वो श्योरली आप तक शेयर करूंगा। के एन आर कंस्ट्रक्शन हो। तो I hope ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा। Thank you for watching this video.